हेलो फ्रेंड्सalter वेलकाम बेक टु माई channel फ्रेंड्स आज हम आब लोग को एक scrub बना के आब लोग को दिखाएंगे ए बोडी स्क्राबर हैं आप लोग फेस में यूज कर सकते हैं और फूल बोडी में भी यूज कर सकते हैं ए बहुत अच्छा scrub है तो यह हम लोग का किचिन मे रहता है और बहुत स्वास्ता में हो जाएगा तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं यह कौनशा स्क्राब है बोडी स्क्राब बानान के लिए हमको चाहिए शुगर चाहिए तो हम एक बार वान टीस्पून शुगर लिया शुगर का नेचरेल ग्लाइकोलिक एसीड स्कीन को स्कीन करता है स्कीन को बहुत अच्छा से एक्सपूलियेट करता है और यह मोईस्टेजर का काम भी करता है तो इसके लिए शुगर चाहिए हमको वान टीस्पून तो शुगर को पहले हम पीस लेना है यह से पाउडर बनाएंगे तो देखिए शुगर पाउडर हो गया और इसके साथ हमको चाहिए कोकोनाट ओयल कोकोनाट ओयल में बहुत सारे फैटी एसीड होते है और यह एंटी बैक्टिरियाल और एंटी फंगल भी होते हैं यह हमारे स्कीन को मोईस्टराइज करता है और स्कीन के कोलाजिन प्रोडक्शन को बडाता है यह हमारे स्कीन को याम्द रखता है इसमें विटामिन E एंट्र विटामिन A होते हैं जो डार्फ स्पोटस को भठता है और स्कीन को लाइटन करता है तो शोची फ्रेंड्स कोकुना ट्याल हमारे स्कीन के लिए नहां आच्छा है तो है कोकुना ट्याल को हम के चीनिक के साथ आच्छासे मिलाएंगे कि विर्टर में यह जम जाता है तो कोई बाद नहीं कोईले आच्छा से हम इसके साथ देखे फ्रेंट्स यह हो गया आभी हम यह फेस पर अप्लाई करेंगे यह फूल बॉड़ी में भी अप्लाई कर सकते हैं तो हम थोड़ा सा क्वांटिटी में बनाया ऐसा होना चाहिए देखे कितना अच्छा स्क्राब हो गया तो फ्रेंट्स पहले फेस को अच्छा से वार्स कर लिजे उसके बाद यह स्क्राब लगाए धीरे धीरे बहुत स्मूध चाह यह हो गया पैक पैकना यह स्क्राब तो देखे थोड़ा सा लेंगे क्लोक वाइज एंटी क्लोक वाइज धीरे धीरे एसा ऐसे करके चाह से पास मिनिट होट तो फाइव मिनिट ऐसे मुसर्स कीजिए विकली दो तीन दिन ऐसा कीजिएगा तो आपका स्कीन में बहुत अच्छा ग्लो आएगा तो आपका बहुत अच्छा लाएगा जितने दाग दापे पूरा सब गायब हो जाएगा रिमूब हो जाएगा आपका स्कीन एकदम क्लियर हो जाएगा धीरे धीरे हम थोड़ा सा दिखा रहा है ज्यादा मत कीजिए फ्रेंड्स चार से पास मिनिट्स ऐसे कीजिए तो फ्रेंड्स चार पास मिनिट्स हम ऐसे धिरे धिरे स्क्राब किया तो अभी वास करके आप लोगों को दिखाते हैं ऐसे नॉर्माल पानी से हम वास करके आप लोगों को दिखाते हैं तो देखे फ्रेंड्स हम फ्रेस को वास करके आया और बहुत अच्छा लग रहा है ब किजिएगा अगर एफ वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक किजिएगा शेयर किजिएगा सब्सक्राइब किजिएगा तो मिलते आगले वीडियो में थैंक यू